हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू अटो विज्ज और मेरा नाम हर्शित है और इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं टोयोटा की आरेवी 4 के बारे में जो की काफी कम दाम में आती है और टोयोटा की तरफ से बेस्ट सेलिंग SUV में से एक है आपको बता दू कि वर्ल्ड वा कमपस ये सारी गाडियों के जितना भी खेल है सब चौपट हो जाएगा इंडिया के अंदर तो दोस्तो कुल मिला के हम बात करने वाले हैं टोयोटा की आरेवी 4 के बारे में इसमें क्या क्या चीज़े मिल जाएंगी वो सारी मैं आपको बताने वाला हूँ इसके अलावा ए CV है और अब हर महीने इसकी लाखों यूनिट बिक जाती है इतनी जादा पॉपिलर है यह मतलब इसकी पॉपिलरिटी का अंदाजा आप इसी चीज़ से लगा सकते हैं कि जितने भी आटोमोबील क्रिटिक्स हैं इसके अलावा मैगजीन्स वगेरा हैं सब आल्मोस्ट चार स पांच की रेंज के बीच में इसको पॉइंट्स देते हैं तो यह कितनी जादा पॉपिलर और सेक्सेस्फुल है इसी चीज़ से अंदाजा लगाया जा सकता है और इसके अलावा जो टोयोटा के रिस्पॉंस है इंडिया में लांच को लेकर वो बहुत ही जादा पॉजिट है अब सबसे पहले बात कर लीजाए अगर आरेवी 4 के परफॉर्मेंस के बारे में तो यहां पर आपको बता दू कि इसमें 2.5 लीटर्स का आपको 4 सिलेंडर पेट्रोल एंजिन देखने को मिल जाता है और अगर बात करी जाए पावर आउटपुट के बारे में तो काफी जादा पावरफुल इसमें इंजिन मिल जाता है इसके सेग्मेंट के हिसाब से दोसो तीन भी एच्पी की पावर जो है आराम से प्रिड्यूस कर लेता है ये इंजिन दोस्तो टोयोटा जो है वो सिर्फ और सिर्फ इतने पावरफुल इंजिन के साथ संतुष्ट नहीं हु जाता है किवल एक ट्रांस्मिशन ऑप्शन जो की आटोमेटिक वाला है जो की काफी लैग फ्री और बड़िया बताया जाता है आरे वी फोर बहुत ही जादा पावरफुल गाड़ी है जैसा कि मैंने आपको अल्रीडी बताया इसके अलावा इसका जो एक्सलरेशन है वो भ काफी शाफ्प लाइन्स का तुझ किया गए है इसकी टेट लाइट काफी अच्छी है इसकी घ्ड़लाइट करीब यह रखी है तो overall मुझे तो personally बहुत अच्छा लगा आपको क्या लगता है इसके looks के बारे में नीचे comment box में जरूर बता दीजेगा मुझे 4.6 meters तक की इसकी length मिल जाती है जो की almost करीब है MG Hector के इसके अलावा आप एक चीज और notice कर पा रहे होगे कि इसका जो front bumper है वो काफी ज़र्दा उपर की तरफ place किया गया है अगर आप इसको off-roading पे ले जाते हैं तो इधर उधर इसका bumper ठुकेगा नहीं बार बार इसके अलावा जो grill आप देख सकते हैं वो कितनी ज़र्दा aggressive लग रही है मुझे तो personally बहुत अच्छी लग रही है बात करी जाए अगर इसके side profile की तो आप sea pillar के पास सबसे पहले देख सकते है कि कितनी बढ़िया design देखने को मिल जाती है इसके अलावा इसके door पे भी आपको काफी angular बढ़ियाजी line देखने को मिल जाती है और जो body cladding है वो आप notice कर पा रहे होंगे कि black color की है glossy black है वो काफी बढ़िया है और सबसे main चीज इसके side profile में आपको बता दूँ 19 inch के आपको इसमें सारे variants के अंदर wheels देखने को मिल जाते है जो कि काफी बढ़िया लगते है अब अगर move किया जाए इसके rear portion में तो आप देख सकते हैं कि इतनी बढ़िया सी design वाली आपको tail lights देखने को मिल जाती है और सबसे interesting part इसके back में मुझे जो लगता है वो एक पट्ती जो chrome की आपको देखने को मिल जा रही है वो काफी बढ़िया देखने में मिल जाती है इसके अलावा fox skate plate है gloss finish के आपको जो bumper है वो देखने को मिल जा रहा है तो काफी बढ़िया overall मुझे देखने में लगता है इसका back इसके back में आप dual exhaust tips भी notice कर पा रहोंगे हाला कि देखने में उतनी appealing नहीं है लेकिन फिर भी काम चल जाता है अब जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा था कि ये गाड़ी जो है वो off-roading के लिए भी काम में आ सकती है हाला कि light off-roading के काम में आ सकती है तो उस हिसाब से इसका ground clearance भी मेरे ख्याल से इंडिया के अंदर इस segment में सबसे बढ़िया आपको मिल जाएगा 220 mm का आपको इसके अंदर ground clearance मिल जाएगा जो कि कितनी बढ़िया बात है तो चलिए अब move करते हैं इसके interior की तरफ और सबसे पहले आपको यहाँ पर बता दूँ interior इसके काफी आपको basic से देखने में मिल जाएंगे लेकिन feature आपको सारे देखने को मिल जाएंगे interior में कहीं-कहीं पे leather का भी use किया गया है इसके अलवा जैसे नॉर्मल सा आपको plastic देखने को मिल्ती है वैसी वाली plastic का भी use किया गया है तो overall बहुत जादा premiumness तो आपको नहीं मिलेगी लेकिन इसके अलावा features जैसा कि मैंने कहा वो सारे आपको मिल जाएंगे सबसे पहले अगर इसके infotainment system के बारे में कुछ बता हूँ इसके अंदर सारी ही आपको connected car वाले जो भी features है वो सारे देखने को मिल जाएंगे तो यह एक मेरे ख्याल से काफी बढ़िया चीज है और अब तो मेरे ख्याल से यह चीज एक compulsory हो गई है इसका जो instrument cluster मिलता है वो भी आपको semi-digital देखने को मिल जाएगा इसमें जो आपको front seats देखने को मिल जाएंगी वो ventilated seats है और काफी बढ़िया support के साथ आती है जिसे lumber support का आ जाता है इसके अलावा panoramic sunroof देखने को मिल जाएगी काफी बढ़िया देखने में लगती है पावर moonroof है तो यह सारी चीज़े बहुत बढ़िया कुल मिलाके इस गाड़ी को बना देती है इसके अलावा boot space जो है वो भी काफी गजब का देखने को मिल जाएगा एकदम लाजवाग 600 liters का capacity है इसके अलावा अगर back seats आप fold कर देते हैं तो मेरे ख्याल से उसके अंदर आप आराम से एक छोटी गाड़ी जो है वो घुसा सकते है तो दोस्तो फाइनली ये तो मैंने सार अगर बात करी जाए प्राइस की तो यहां पर आपको बता दू बहुत ही कम प्राइस है इसके जो बेस वेरियंट्स है और अगर इसी प्राइस पर इंडिया में लॉंच होती है ये गाड़ी तो मतलब एकदम तहलका मचा देगी सारा जो इसका competition है सब खतम हो जाएगा इतन कि इस वीडियो में कई चीज़े पहली बार होने वाली हैं जैसा कि मैंने इसका like target भी वीडियो का रखा पहली बार इसके अलावा मैं autowiz rating अगर इस गाड़ी को दूँ पहली बार किसी गाड़ी को मैं देने जा रहा हूं तो almost आप मान के चलिए 4.5 के आसपास जरूर दे द पास 15 से 20 लाग क्या असपास भी इंडिया में अगर लॉंच हो जाती है तो मेरे ख्याल से बहुत ही बढ़िया होगा यह तो चलिए आप फाइनली मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताईएगा कि आपको ये गाड़ी कैसी लगती है मिलते हैं अगले लाइचे कमें लेगती है जरूर को जो जार शे कमेंट कि इंडिया झादा लें रहे टीचे को चलिए कर अनी इंडिया है इंडी को खर जो शेया है Mah जब वे pleased तो प्ल ents Att č thoughts बहू हो क्तों अपले कि ए, करो भीबर लमेंगा को पलसी में लिलें इंडियाा है झाल झाल